रादी रादी डोडो डोडो की लाइफ चर्णी चैनल में आपका सौगत है आज इनको लाइवे पूरे 11 दिन हो चुकी है मॉर्निंग में मैंने इन दोनों को ही फीट करा दिया था वाटर मों यह फीट करते हैं और अभी चोटे हैं चोटे होने के वज़ास यह बास्किंग खुद से नहीं करते हैं तो डे में मैं इनको बास्किंग एरिया में रखते हूं और यह यूबी भी बाल्ब ओन कर देती हू एक तो विंटर का टाइम है इनके आसपास का जो एटमोस्पेर का टैंपरेशर होता है वो थोड़ा मेंटेन हो जाएगा क्योंकि विंटर में आप और हम लोग क्या करते हैं घरम कपड़े पैनते हैं जिससे कि हमारा बोडी टैंपरेशर ठीक में रहे नहीं तो हमें ठंड होते हैं कोई भी वैराइटी हो जो भी टलतल की होती है चाहिए वो टोटोई जो मिट्टी में रहते हैं यह थंडे खून वाले होते हैं इनका टैंपरेशर तो मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी होता है तो इसलिए अब उस साइट का टैंपरेशर इस डोडो का 39 था तो मैं टैंपरेशर बढ़ जाते क्योंकि दीरे दीरे लाइट हीट करती है और प्लास्टिक वैसे तो इसलिए थोड़ा मेंटेन करना पड़ता है अब मैंने इसको यहां पे तो रख दिया लेकिन इसको अब यह जाग गई है और नहीं से जागने के बाद तो खलवली मचेगी खल प्रशान ना करें अब देखो उसे कहरें कि तो हट जा मेरे प्लेस पर मुझे यहां पर चुपना है अब देखो धक्का तो ऐसे दिया वह बिचारा नींद में है वह इधर आना चाहेगा लेकिन यह ना ऐसे ही करती है हमेसा कोना इसको पसंद है कोने में ही जाएगी और उस सोने हैं सोजा अब टोटो को भी मैंने साइड रख दिया है और मैंने इस जान बूचकी नहीं रखा मैंने को कई बारी देखा है कि दोनों एक ही क्योंगे में ऐसे फीस करके की साइड को सो जाएंगे सो जाएंगे फिर मैं चेक करूंगे कुछ दिर बाद तो ऐसे सोई रहे तो यह इनको पॉर्फेक्ट टैंप्रेचर है बास्किंग लाइट में रखने का जो यूवी बल्ब का है ऐसा हमें डोक्टर ने बताया है और हमने कई जगह पर सर्च किया है तब जाके लगा है यह देखो अभी इसको नीन नहीं आ रही क्योंकि यह तो जाक चुकी है ना कित तो यह इनका यह 11 दे का अपडेट था जो कि मैंने आपको दिया है थैंक्स फॉर वोचिंग दिस वीडियो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्यू सो मच